तो पिछले पिजिट के हैंडिंग में हमने देखा था कि हैनल बुरे लोगों को ढूंडते हुए एक बिल्डिंग के सामने आ जाता है जो कि रास्ते के एकदम बिल्कुल बीचों बीच में होता है और अब आगे हैनल उस बिल्डिंग के अंदर जाते हुए अपने मन में सोच लेके मारे मेरा हाथ आफिसकार है और मुझे लगता है कि मैं कुछ भी नहीं कर सकता हूं तो ut— पे यहां के लोहों को भाट jewels को भाला सकता, मुझे ऐसा गिसरबा होगा जिसकी बॉड़ी मेरे से बहुत बड़ी हो कि ऐता है और वहां पर बहुत हो घsti वहां Сाइड है ौर वहां पर एक भॉह भूल रहा होता है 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 स्कूलर्स अगर तुमने इन बॉलों को टच किया होगा जब मैं बातरूम में था तब तुम मरने वाले हो फिर हैनुएल उसको देखकर अपने मुझे सोचता है जैसा बंदा मुझे चाहिए था लेकिन नहीं यह तो उससे भी ज्यादा बड़ा है फिर एक बंदा उस होते हैं आते आते वार्य गिर से मुझे और बंदा है और फिर दिखाते हैं की बहुत अब इसके नमबर बोलता है मैं तर पर वह घर नहीं हो घर होगेяс़ लोगे तुम मुझे क्या इg depths होगे फिर तिसाएक रोते हैं घ्याएख फोत कर sources आवल के साथ जल्दी से बापस आता हूं, प्लीज मुझे मत मार्यें, फिर बंदा गुस्से में टीसाइक को मारने के लिए आता है और बोल रहा होता है, तुम जैसे किसी कीरे की हीमत भी कैसे मुझे इग्नोर करने की, और फिर दिखाते हैं, पीछे से किसी ने टीसाइक का न यहां पर बहुत लोग है जो कि मरना चाते हैं जो कि यहां पर पूरे दिन क्रॉल करते हुए घूमते रहते हैं फिरो बंदा टीसाइक का गला पकड़ते हुए बोलता है यह बंदा यहां तकी इसने अपने दोस्त को भूला लिया मुझको इग्णोर करने के लिए तो मुझे लगता है कि तुम सच में यहां पर आज मरना चाते हो फिर टीसाइक चिला कर बोलते हैं यह बुड़ा बंदा है यहां तकी कच्रा भी इसके सामने अच्छा लगने लगेगा और फिर बंदा टीसाइक को गुसमें बोलते हैं क्या तुमने क्या कहा तुम पागल बेबकूफ और वो इतने बोल पाता है और तभी हैनेल उसके सर पर कुछ फेक कर मारता है और अपने चसमें को भाई परी फेक देता है एनेल के हमले की बज़े से उसके सर से खूर निकल रहा होता है और वो बोलता है यह चीज़ क्या थी और फिर हैनेल होटी confidence के साथ उसको बोलता है strike और फिर वहाई स्कूलर हैंवेल को एक स्टिक से मारते वह बोलता है आके का तुमरी हिम्मत भी कैसे मेरे बड़े भाय के तरफ कुछ फेकने की और फिर हैंवेल अपने मर में सोचता है यह क्या है मुझे देखने से लग रहा है कि यह सब स्लो मोशन में मूव हो रहा है मेरे प हैंवेल यह सब बाते सोची रहा होता है लेकिन तभी उस बड़े वले बने ने बहुत ही तेजी के साथ हैंवेल के मुझे सामने एक पंच मारा होता है और फिर हैंवेल बहुत ही मुखिल से बसता है और अपने मन Elon में पाफ नहीं प्रेनिय Rebel के पास्ट का सीम के बागता है अगर मैं ऐसे करते रहा तो मैं अपने से बड़े की सी ओपोनेंट को हाड़ा सकता हूं पिर 꺼내 मुझां को का विसी फूरा हमला, जी रहे पमारे स्पीट को्रदो के लिए तब समल्ट पर जीतने का एक बिटर चांस होगा फिर हैनर बोलत है तो इसलिए अपने मेरे हाथों पर यह रबर बैंट बांदा हुआ है लेकिन उसके जैसे स्ट्रॉण लोग के पास भी किया अपना उइक स्पॉट होगा फिर मास्टर हसते उसके बोलते उसके घुटने वो लोग जिनके वेट सबसे ज्यादा होते हैं उनके नीज के ऊपर बहुती प्रिशर रहता है लेकिन उन लोगों के घुटने के मसल्ड भी बहुत स्ट्रॉण ह होते हैं लेकिन वो लोग तब नहीं बच पाएंगे जब उनके घुटनों के ऊपर डारेट अटैक होगा अगर तुम उन लोगों के घुटने के ऊपर एक अच्छा सा हिट कर पाते हो तब तुम्हारे पास एक अपरचुनिटी होगी आपना एक हांकरी हमला करने के लिए फिर हैंवेल बहुती तेजी के साथ जाकर उसके घुटों पर मारता है और जिससे उस बंदे का तोरह सा मूँ खुल जाता है और बोलते है वा तुम्हारा मूँ खुल गए अब यह मेरा चांस है यह अब मेरा चांस है मेरे इस आकड़ी हमले का हैंवेल उसको पंच वारने के लि एक strong हाथ का महत्वा क्या होता है लेकिन वो बंदा हैनेवल के हमले समल जाता है और फिर हैनेवल इस पर जाता है ऐसा कैसे हो सकता है और फिर हैनेवल अपने मन में सोचता है इस moment के आने से पहले मुझे कोई idea ही नहीं था कि ऐसी fights जो लोग करते हैं उनको आखिरकार कितना डर हैनेवल फिर लगता हो और फिर बू लो क्या फेस्ट करते होंगे और फिरवा बंदा हैनेवल बंदा को उठाकर दूर पटक देता है जिससे हैन्व पीछे जाकर किसी चीद से टकड़ाता है और उसके मुझे को खून Isayu Bakke Baja मूं के पास साकर अपना पेर उनर उठाकर से फिर हैंग चुल हैंग से बोलता है कि तुमने मुझे एक बार कहा था कि अगर मुझे कुछ कोई भी चीज की जरुवत परी तो तुम मुझे बो दे गए मुझे पता है कि यह गरत है लेकिन फिर भी क्या तुम यह चांस दोगे कि मैं इस बच्चे को पीसिस में काट सको फिर हैंग हैंग से बोलता है मुझे पता नहीं कि तुम इस बच्चे के बारे में क्यों बोल रहे हो लेकिन इस बच्चे ने मुझे बहुत परिशान किया है इसलिए मैं तुम को यह नहीं दे पाऊंगा फिर Hengcheel Hengg से बोलता है मुझे पता है कि तुम कैसा महसूस कर रहे हो लेकिन अगर बाहर पता चल गया कि तुम एकス्टूडन्ट को मार रहे हो तो फिर Hengchel Hengg KILL की तरफ देखकर देखकर बोलता है चलो मुझे इसमे तो मसा आ गया फिर हैंग चोल हैंवल से बोलता है तुम कॉंटेस्ट के सुरू होने से पहले अभी वी कुईट कर सकते हो मैं किजी से भी अपने खिलाने को कैसे तूटते हुए देख सकता हूँ जबकि मैंने उसको बहुत दिनों से नहीं देखा और वो सिन्ग बाई पर इकट हो जाता है और फिर दिखाया टीस्टाइक और हैनेवल का स्निचा वर च्छत पर ख़़रे होते हैं यानेवल तुम उत्यम सत्मस्वेस्ट मस्ला प्या है आगर कर करता हुँ मेरा मतलम तुम अभी पुड़ा बदल गए हो, क्या तुम्हें दिख रहा है, हैनुल उसके बात सुनका थोड़ी दिख चुप रहता है, और फिर T-Sec उसका बोलता है, तुम, फिर T-Sec बोलता है, मैं भी अपने एक जगे पर खाड़ा रहा कर, फाइट करना चाहता हूं, मैं भ अब भी ऐसा ही मैसुस करता हूं, और मैं हमेसा ऐसे ही पागल हो जाता हूं, जैसा कि अभी ये ऐसा नहीं है, कि मैं अचनक सहे भीमत वाला बन गया हूं, ये इसलिए है, क्योंकि मैं अपने इस बंग जैसे feeling से बाहर निकलना चाहता हूं, अपने अंदर की इस guilt feeling को मिटान करने के लिए में बहुत सब करोंगा, चुब ही मुझे करना पड़े, इसे फरक ने बढ़ता कि बो कितनी भी मुश्किल हो, मुझे अब भी पता नहीं कि मैं ऐसा कैसे हो जाता हूं, मैं ये नहीं बोल सकता कि यहां पर जो कर्यों हूं, बो सच है या फिजूर, फिटी साइ ये सब इसलिए हुआ, क्योंकि तुमने मुझे पूचा था, कि वो एक बुड़ा बंदा है या नहीं, लेकिन आखिरकार में ये सब इसलिए हुआ, क्योंकि हम लोग दोस्त है, हैनल को उसकी बाते अब भी समझ नहीं आ रही होती, और फिस साइट से कावाज आते हैं, जो क तक खतम नहीं हो जाता तब तक, तुम बस बहुत सारा खाओगे और सोगे, इसलिए अब जल्दी से अंदर चलो और थोड़ा सा सो जाओ, फिर हैनल के पूचता है, क्या, मुझे बस खाना और सोना है, फिर हैनल बोलता है, तो ऐसे ही में बस खाता और सोतारा, कॉंटेस होने के बाद, आखिरकार वो कॉंटेस्ट का दिन आ ही गया, तो अगले बिजोर्ब में हम देखेंगे, कि हैनल के फाइट हैंचिल के साथ सुरू हो जाते है, तो आज के लिए इतना ही, मिल दे नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए बाई बाई